Tripund Tilak. अक्सर हम सभी लोग शिवलिंग पर बनी तीन सफेद रेखाएं देखते हैं। ये कोई साधारण रेखा नहीं होती, बल्कि इन रेखाओं में 27 देवों का आशीर्वाद है। इसलिए अक्सर Sadhu sant पंडितों के माथे पर इस रेखा को देखा जाता है। भस्म से बनी ये रेखाएं tripund कहलाती हैं। माथे पर जो लोग भस्म लगाते हैं या सफेद रंग की तीन रेखाएं धारण करते हैं तो वह रेखा tripund कहलाती हैं। tripund को माथे के अलावा शरीर के 32 अंगों पर लगाया जाता है, क्योंकि अलग-अलग अंग पर लगाए जाने वाले tripund का अलग-अलग प्रभाव पड़ता है। इसे मस्तक, ललाट, कान, आंखें, कोहनी, कलाई, हृदय आदि अंगों पर लगाया जाता है।
hindu dharm के बारे में ऐसी ही और बहुत सारी जानकारी के लिए हमारे चैनल dharmik ट्रैवलिंग हंस को सब्सक्राइब करें कीजिए। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। आपका बहुत धन्यवाद होगा।